पानी की वैल्यू। घड़ी में सुबह के 8 बज रहे थे और मम्मी किचन में ब्रेकफास्ट बना रही थी। मुन्नी डाइनिंग टेबल पर स्कूल यूनिफॉर्म में तैयार बैठी ब्रेकफास्ट कर रही थी, पर चुन्नू अभी तक नहीं आया था। ये चुन्नू कहाँ रह गया? उसे स्कूल नहीं जाना क्या?
मम्मी, वो अभी तैयार हो रहा है, अभी बुलाती हूँ। चुन्नू, चुन्नू,
मुन्नी के आवाज लगाते ही चुन्नू दौड़ता हुआ किचन में आया और डाइनिंग टेबल पर बैठ गया।
चुन्नू, जल्दी से ब्रेकफास्ट कर लो, वरना हम स्कूल के लिए लेट हो जाएंगे। और तुम्हें पता है ना सर क्या कहते हैं?
हाँ मुन्नी, सर कहते हैं कि हमें हमेशा अपना काम टाइम से करना चाहिए और कभी भी लेट नहीं होना चाहिए।
सही कहा चुन्नू, चलो अब फटाफट नाश्ता करो। मम्मी ने चुन्नू को ब्रेकफास्ट में आलू के पराठे सर्व किए।
अरे वाह, आलू का पराठा! मम्मी, मुझे इसके साथ दही भी चाहिए।
दही? पर तुम तो हमेशा सॉस से आलू के पराठे खाते हो, दही क्यों?
क्योंकि मम्मी, सर ने कल ही हमें क्लास में बता दिया था कि गर्मी के दिनों में हमें दही खाना चाहिए, इससे हमें ठंडक मिलती है ना, इसलिए।
हाँ ये तो है। रुको मैं अभी तुम्हें दही देती हूँ। मम्मी ने कटोरी में दही निकाला और चुन्नू और मुन्नी को दे दिया। तभी पापा किचन में आए। उनका चेहरा गुस्से से लाल था।
अभी लास्ट में बाथरूम में कौन गया था?
पापा, मैं नहा रहा था। क्यों, कुछ हुआ है क्या?
तुमने नल खुला ही छोड़ दिया था चुन्नू, पानी बाल्टी में से नीचे ढुल रहा था। वो तो मैं टाइम पर पहुंच गया, वरना पानी गिरता ही रहता।
चुन्नू बेटा, मैंने तुम्हें पहले भी बोला था ना कि नल अच्छे से बंद किया करो, नहीं तो पानी वेस्ट होता है। तुम कभी मेरी बात नहीं सुनते।
मम्मी, अब उससे क्या फर्क पड़ता है? पापा ने नल बंद कर दिया ना, ज़्यादा पानी वेस्ट नहीं हुआ। मुन्नी, 8:15 हो गया है, हम स्कूल जाने में लेट हो रहे हैं, चलो चलते हैं।
हाँ चलो, बाय मम्मी, बाय पापा।
Chunnu और मुन्नी स्कूल के लिए निकल गए।
पता नहीं ये चुन्नू पानी की वैल्यू को क्यों नहीं समझता है।
आप चिंता मत कीजिए, मैं उसे ये वैल्यू सिखा दूंगी। मेरे पास एक आइडिया है।
क्या क्या? मुझे भी बताओ।
इधर आओ। मम्मी ने पापा को पास बुलाया और कान में धीरे से कुछ कहा। पापा के चेहरे पर स्माइल आ गई। स्कूल में रिसेस के वक्त सभी बच्चे अपना लंच कर रहे थे। चुन्नू ने अपनी बोतल उठाई और देखा कि उसकी बोतल में पानी खत्म हो गया था।
मुझे तो बहुत प्यास लग रही है, मैं पानी भर के आता हूँ।
हम भी चलते हैं। वो तीनों वाटर कूलर के पास गए और अपनी अपनी बॉटल्स भरने लगे। चुन्नू ने अपनी बॉटल भरी और साइड में रख दी। फिर उसने अपने हाथ में थोड़ा सा पानी लिया और उसे मिंटू के ऊपर छींट दिया।
ये क्या किया चुन्नू? रुक, अभी मजा चखाता हूँ।
फिर मिंटू ने भी ऐसे ही किया, पर चुन्नू साइड में हो गया और पानी बंटी के ऊपर चला गया। अरे मैंने क्या किया? रुक। अब तीनों एक दूसरे के ऊपर पानी छींटने लगे और मस्ती करने लगे। तभी सर यहाँ आ गए और तीनों को डांटते हुए बोले,
स्टॉप, स्टॉप it, क्या कर रहे हो ये?
सॉरी सर, हम वो बस।
क्या बस बस, इस तरह पानी वेस्ट करना अच्छी बात है क्या?
सॉरी सर, अब नहीं करेंगे।
लेकिन सर, इतने से पानी से क्या बिगड़ जाएगा?
पानी की एक एक बूंद कीमती होती है चुन्नू। जब जरूरत के समय तुम्हें पानी नहीं मिलेगा तब समझ आएगा। चलो चुपचाप जाके क्लास में बैठो।
Okay sir.
तीनों तुरंत अपनी क्लास की तरफ चल दिए। स्कूल के बाद जब चुन्नू घर पहुंचा तो उसके कपड़े भी गंदे हो गए थे। उसे देखते ही मम्मी बोली, ये क्या किया चुन्नू, तुम्हारे कपड़े इतने गंदे कैसे हो गए?
मम्मी, वो स्कूल में फुटबॉल खेल रहा था ना, इसीलिए।
बेटा थोड़ा ध्यान रखा करो। चलो अब नहा के आ जाओ, तुम बहुत पसीने में हो रहे हो।
ठीक है मम्मी।
और हाँ, नल अच्छे से बंद करना।
हाँ पापा, मैं ध्यान रखूंगा।
चुन्नू बाथरूम में गया और शॉवर के नीचे खड़ा होकर नहाने लगा। नहाते हुए वो गाना गुनगुना रहा था।
ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए, खूब सारा पानी बहाना चाहिए, ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए।
तभी शॉवर में से पानी आना बंद हो गया।
पानी? ये पानी को क्या हो गया? मैं तो अभी ढंग से नहा भी नहीं पाया।
चुन्नू ने 2-3 बार नॉब घुमाया पर कुछ नहीं हुआ। तब उसने मम्मी को आवाज लगाई।
मम्मी, ये पानी क्यों बंद हो गया? जल्दी यहाँ आओ।
चुन्नू की आवाज सुनकर मम्मी और पापा बाथरूम में आ गए।
मम्मी देखो ना, नहाते नहाते शॉवर बंद हो गया। अब मैं ऐसे कब तक घूमूंगा?
ओहो, मुझे अभी अभी याद आया, आज पानी की कटौती हो गई थी, नल नहीं आया और टंकी भी नहीं भर पाई थी, शायद इसीलिए पानी खत्म हो गया है।
पानी की कटौती? इसकी क्या ज़रूरत है?
जरूरत है चुन्नू, बहुत सारे लोगों को गर्मी में पानी नहीं मिल पाता है, इसलिए पानी की कटौती करके उन्हें पानी दिया जाता है।
पर ये तो गलत है ना पापा, यहाँ मुझे पानी नहीं मिल रहा है और मेरे हिस्से का पानी वो यूज़ कर रहे हैं।
अच्छा चुन्नू, अब तुम्हें समझ आ रहा है कि वो तुम्हारे हिस्से का पानी है, और जब तुम उन लोगों के हिस्से का पानी वेस्ट करते हो तब?
पानी बहुत जरूरी होता है चुन्नू, हमारे लिए, दूसरे लोगों के लिए, पशु पक्षी पेड़, हम सब के लिए। पानी के बिना धरती पर लाइफ पॉसिबल नहीं है, इसीलिए पानी को बहुत ही सावधानी से यूज करना चाहिए।
तुम पानी की वैल्यू अगर नहीं समझोगे तो आगे जाकर तुम्हें ही नुकसान होगा चुन्नू।
लेकिन क्या मुझे आज पूरे दिन ऐसे ही घूमना पड़ेगा?
नहीं चुन्नू, उसकी चिंता मत करो, मैंने पहले ही 2 बाल्टी पानी अलग से निकाल लिया था, अभी लाती हूँ।
मैं आपकी बात अच्छे से समझ गया हूँ पापा, एंड I promise कि आज के बाद मैं कभी पानी वेस्ट नहीं करूँगा। पर मुझे अब जल्दी से नहाना है।
हाँ हाँ, चलो चुन्नू को नहाने दो, वरना ये ऐसे ही भूत बनकर घूमता रहेगा।
पापा और मम्मी हंसते हुए लिविंग रूम में आ गए। मम्मी ने पापा की तरफ देख के कहा, अब ऊपर की टंकी में पानी चढ़ा देती हूँ, शायद चुन्नू को पानी की इम्पोर्टेंस समझ में आ गई है।
जरूर, तुम्हारा आइडिया तो कमाल का था।
ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए, जितना हो सके पानी बचाना चाहिए।
ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए।
चुन्नू को ऐसे गुनगुनाते देख पापा और मम्मी एक दूसरे की ओर देखकर मुस्कुराने लगे। ऐसे ही और शिक्षाप्रद कहानियां देखने के लिए।
आज ही सब्सक्राइब करें और शुरू करें एंटरटेनमेंट और नॉलेज का एक नया सफर।